नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel currentpuri में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, यूपी बीएड एंट्रेंस एग्जाम 2021 का रिजल्ट निकल चुका है। तो दोस्तों, यहाँ पर सबसे ज़्यादा लोगों को डाउट रहता है कि जो इसका रिजल्ट निकला है, इसके बाद आखिर इसका जो काउंसलिंग प्रोसेस है उसमें क्या-क्या होने वाला है, मतलब इसकी जो काउंसलिंग है वो कैसे होगी। तो दोस्तों, यहाँ पर जो 2020 और 22, मतलब जो 2020 से 2022 का सत्र था, उसमें किस तरह से आपकी काउंसलिंग हुई थी, उसके अकॉर्डिंग हम आपको यहाँ पर फुल डिटेल में बताने वाले हैं। और दोस्तों, ये कोई फर्जी नहीं है, यहाँ से आपको बिल्कुल सटीक जानकारी मिलने वाली है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, ये जो आपका सत्र है 2021 से 23 का सत्र है और यहाँ पर आप देख सकते हैं 2020 से 22 का ये सत्र है। यहाँ से हम आपको पूरी जानकारी प्रोवाइड कराने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। उम्मीद है आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करना है। सबसे पहले आप यहाँ पर यह समझ लीजिए, जो आपकी काउंसलिंग होगी इसके टोटल तीन राउंड होंगे। जो पहला राउंड है उसे बोलते हैं फर्स्ट काउंसलिंग, दूसरा राउंड है उसे बोलते हैं पूल काउंसलिंग, तीसरा राउंड है उसे बोलते हैं डायरेक्ट एडमिशन। तो आपके ये टोटल तीन राउंड हो गए। इससे पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो उसे भी ज्वाइन कर लीजिए। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर जब आप काउंसलिंग कराएंगे तो वहाँ पर सबसे पहले इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट की बात कर लेते हैं, मतलब आपके पास क्या-क्या होना चाहिए। तो सबसे पहले आपने जो रजिस्ट्रेशन कराया था इसमें, तो सबसे पहले इसका आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर प्लस इसका जो पासवर्ड है वो होना चाहिए bed counselling process के लिए। तो इसके बाद आपको क्या-क्या यहाँ पर ज़रूरत पड़ने वाला है, तो दोस्तों इसके बाद आपको आपका जो मोबाइल नंबर है, जो आपने मतलब वहाँ पर मोबाइल नंबर आपने लगाया होगा, मतलब मोबाइल नंबर प्लस इसके अलावा अगर मोबाइल नंबर अगर आपको याद नहीं है कि आपने कौन सा लगाया तो ईमेल आईडी, मतलब ईमेल आईडी यहाँ पर दो लगी थी तो दो में से एक ईमेल आईडी, या अगर ईमेल आईडी भी नहीं याद है तो आपको मोबाइल नंबर ये आपको ज़रूर मतलब वहाँ पर ले जाना होगा, क्योंकि जब आप काउंसलिंग कराएंगे तो वहाँ पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर ही वो वहाँ पर काउंसलिंग की जाएगी। इसके आगे दोस्तों अगर बात करें तो आपको यहाँ पर एक बैंक अकाउंट चाहिए होगा, क्योंकि जब आप दोस्तों काउंसलिंग कराएंगे तो वहाँ पर काउंसलिंग फीस सत्तावन सौ पचास रुपये कटेगी। अगर यहाँ पर दोस्तों काउंसलिंग के दौरान अगर किसी को यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाता है तो दोस्तों ये जो सत्तावन सौ पचास रुपये फीस है ये उसी के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। दोस्तों अगर दोस्तों आगे बात करें तो आप देख सकते हैं account number, IFSC code, bank name और ब्रांच, ये आपके पास डिटेल होनी चाहिए। अगर इसके आगे बात करें तो आप देख सकते हैं तो यहाँ पर जो है मतलब मार्कशीट मांग रहा है, ग्रेजुएशन की मार्कशीट मांग रहा है, और ये आपका काउंसलिंग प्रोसेस है तब तक नहीं होगा जब तक आप ओरिजिनल मार्कशीट नहीं दिखा देंगे। Only original marksheets will be accepted. आगे आप देख सकते हैं no provisional internet marksheet will be accepted, मतलब ये तब तक नहीं आपकी मतलब एक्सेप्ट की जाएगी जब तक आप वेरीफाई नहीं करा लेंगे।
अब वेरीफाई किसके द्वारा कराना है ये आप देख सकते हैं, by principal of the college और रजिस्टर ऑफ यूनिवर्सिटी। मतलब यहाँ पर जो रजिस्ट्रर यूनिवर्सिटी है उससे या यहाँ पर कॉलेज के प्रिंसिपल से आपको यहाँ पर ये करानी होगी वेरीफाई। तो सबसे पहले आपका फर्स्ट काउंसलिंग है। फर्स्ट काउंसलिंग में आपका सबसे पहले रजिस्ट्रेशन होगा, मतलब रजिस्ट्रेशन में यही मतलब पासवर्ड और रजिस्ट्रेशन नंबर मांगेगा, वहाँ से आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा दोस्तों। इसके आगे आपका आ जाएगा स्टेप नंबर सेकंड, मतलब वो आपका स्टेप फर्स्ट था वो कंप्लीट हो गया। अब आ गया स्टेप सेकंड। सेकंड में आपकी जो फीस है वो काटी जाएगी और यहाँ पर आप देख सकते हैं एडवांस कॉलेज फीस पेमेंट, तो ये कॉलेज फीस पेमेंट ली जाएगी। यहाँ पर सत्तावन सौ पचास रुपये कटेंगे काउंसलिंग फीस के। आगे आप देख सकते हैं चॉइस फिलिंग, मतलब आपको यहाँ पर कॉलेज सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा, मतलब आप कौन से कॉलेज सेलेक्ट करना चाहते हैं। यहाँ पर आप पाँच दस इतने कॉलेज तक सेलेक्ट कर सकते हैं जो आपको अच्छे लगते हैं। ऐसा नहीं है आप केवल एक या दो ही कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद कॉलेज अलॉटमेंट, मतलब आपको यहाँ पर कंफर्म हो जाएगा आपको कॉलेज मिला है या नहीं मिला है। तो इसके बाद ये आपको मतलब यहाँ पर कंफर्मेशन जो लेटर है वो यहाँ पर डाउनलोड करने के लिए ऑप्शन मिल जाएगा अगर आपको कॉलेज मिल गया तो। Provisional allotment cum confirmation letter download, तो इसके बाद ये ऑप्शन आ जाएगा। ये आपका स्टेप फाइव था। इसके बाद आपका स्टेप सिक्स होगा, मतलब आगे आप देख सकते हैं रिपोर्ट टू अलॉटेड कॉलेज। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सात दिन के अंदर वहाँ पर आपको उपस्थित होना। The candidate has to report to allotted college within seven days from the date of allotment with the all original document. और आपके डॉक्यूमेंट क्या क्या लगने वाले हैं वो भी हम अभी आपको बताएंगे। तो नीचे आप देख सकते हैं document required for the reporting. यहाँ पर आप देख सकते हैं candidates would need to carry, मतलब यहाँ पर जो कैंडिडेट हैं उन्हें ले जाने हैं, क्या क्या ले जाने हैं। तो यहाँ पर जो आपके डॉक्यूमेंट दिए गए हैं वो आप देख सकते हैं। Print out of provisional allotment cum confirmation letter जो यहाँ पर आपका था, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं कंफर्मेशन लेटर जो है वो डाउनलोड करने के लिए बोल रहा है। ये आपका जो स्टेप नंबर था वो था step number five. Step number five में आपको यहाँ पर एक कंफर्मेशन लेटर दे दिया जाएगा, वो कंफर्मेशन लेटर आपका जो है कॉलेज में मांगा जाएगा। इसके बाद जो आपका सेकंड डॉक्यूमेंट है कॉपी ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म, जब आपने अप्लाई किया था तो उस एप्लीकेशन फॉर्म का copy plus admit card plus score card. और यहाँ पर आप देख सकते हैं स्कोर कार्ड आप जे ई ई बी एड दो हज़ार बीस, मतलब यहाँ पर दो हज़ार बीस में था तो दो हज़ार बीस का आ गया। इसी तरह से दो हज़ार इक्कीस में आप करेंगे तो दो हज़ार इक्कीस का जो आपका स्कोर कार्ड होगा वो लगेगा। इसके आगे आप देख सकते हैं proof of date of birth, जो डेट ऑफ बर्थ का जो प्रूफ है उसके तौर पर यहाँ पर आपकी जो टेंथ की मार्कशीट है वो लग जाएगी। अगर इसके आगे बात करें तो all marksheets, all marksheets में यहाँ पर आपकी जो टेंथ की मार्कशीट है वो हो गई। इसके बाद आपकी हो गई ट्वेल्थ की मार्कशीट और प्लस इसके बाद आपकी ग्रेजुएशन की मार्कशीट है वो लग जाएगी। इसके आगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कैटेगरी की जो है सर्टिफिकेट लगेगा, मतलब कैटेगरी सर्टिफिकेट लगने वाला है। इसके आगे आप देख सकते हैं original photo ID issued by government, तो यहाँ पर फ़ोटो आईडी लगने वाली है। इसमें मतलब आप आधार कार्ड ये लगा सकते हैं, वोटर आईडी, इन चीज़ों को लगा सकते हैं। इसके बाद टू पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, मतलब दो पासपोर्ट साइज आपकी फ़ोटो लगने वाली है दोस्तों। इसके आगे copies of all fees receipt, मतलब आपकी जो काउंसलिंग फ़ीस कटी थी तो उसकी जो आपको रसीद मिलेगी तो वो यहाँ पर लगने वाली है दोस्तों। इसके आगे ये आपका जो मतलब था ये कंप्लीट हो गया। और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, जो आपका पहला राउंड होगा, पहले राउंड में टोटल चार फेज होंगे। पहले फेज में सबसे अच्छी रैंक वालों को बुलाया जाएगा। उसके बाद जो इसका दूसरा स्टेप है, मतलब दूसरा जो फेज है, तो दूसरे फेज में इसी तरह से बुलाए जाएंगे, इसी तरह से तीसरे फेज में, इसी तरह से चौथे फेज में, मतलब यहाँ पर सबसे अच्छी रैंक, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर उससे कम, इस तरह से रैंक वाइज यहाँ पर बुलाए जाएंगे। इसके बाद आपका आ जाता है पूल काउंसलिंग। अगर इसमें किसी का नहीं हो पाता है तो इसके बाद होती है पूल काउंसलिंग। और भाई साहब इसका बिल्कुल सेम प्रोसेस होता है जो आपकी फर्स्ट काउंसलिंग होती है, मतलब जो फर्स्ट काउंसलिंग होती है उसी तौर पर बिल्कुल होता है सब। पहले आप देख सकते हैं पहला पॉइंट रजिस्ट्रेशन, इसके बाद आप देख सकते हैं स्टेप टू जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं फीस कटाने के लिए। इसके बाद choice filling same to same वही प्रोसेस है। यहाँ पर स्टेप सिक्स में जिस तरह वहाँ पर दिया था जो यहाँ पर मतलब जो डॉक्यूमेंट है उनके लिए, तो यहाँ पर भी डॉक्यूमेंट के लिए ही दिया गया है। अगर इसी में भी किसी का नहीं हो पाता है तो यहाँ पर आ जाता है डायरेक्ट एडमिशन। अब तो कोई चारा नहीं रह गया, अब तो डायरेक्ट एडमिशन ही होना है, क्योंकि वो दो राउंड थे तो उनमें आपका नहीं हो पाया था, तीसरा राउंड है यह डायरेक्ट एडमिशन। तो यहाँ पर जो है आपका डायरेक्ट जो है एडमिशन हो जाएगा, वो आपका होगा डायरेक्ट कॉलेज से दोस्तों। मतलब कॉलेज आप जाएंगे, वहाँ पर आपको मतलब बात करनी होगी और वहाँ पर आप बताएंगे आपके कितने नंबर हैं, मतलब नंबर के हिसाब से वहाँ पर आपका जो है वो मतलब सेलेक्ट कर लिया जाएगा आपको। और दोस्तों वहाँ पर आप की जो फीस है उसे आप घटा बढ़ा भी सकते हैं, मतलब ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर इक्यावन हज़ार रुपये बता रहा है, इक्यावन हज़ार दो सौ पचास है फीस, और ज़रूरी नहीं है इक्यावन हज़ार दो सौ पचास ही फीस आपकी पड़े, इससे आप कम भी कर सकते हैं। मतलब आपका पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस जितना भी बने तो वो आप अपनी बात कर सकते हैं। इसके अलावा इसका जो सेकेंड ईयर होता है उसमें लगभग तीस हज़ार रुपये का खर्चा आ जाता है। और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, अगर आप सरकारी कॉलेज से करना चाहते हैं तो इसमें भी दोस्तों पंद्रह हज़ार से नीचे खर्चा नहीं आता है, क्योंकि दोस्तों आपके प्रैक्टिकल वगैरह होंगे तो उनमें भी खर्चा होगा। और दोस्तों अगर आप सरकारी कॉलेज से करेंगे तो आपका जो अप डाउन का है वो भी यहाँ पर खर्चा होने वाला है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी को जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। उम्मीद है आपने चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दिया होगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।